नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 20 फरवरी 2022 का दिन मित्र कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। पंचांग के अनुसार देखें मित्र तो 20 फरवरी को रविवार का वार है, साथ में फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है और हस्त नक्षत्र है। और मित्रों सूर्य जो है वह कुंभ राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कन्या राशि के उपरांत तुला राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां है, क्या खुशखबरियां है, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में रविवार के दो ऐसे उपाय भी हम आपको बताने वाले हैं जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरु जी कहते हैं कि रिश्तों को तोलने का कोई भी तराजू नहीं होता है, परवाह बताती है कि ख्याल का पलड़ा कितना भारी है। अर्थात मित्रों हमारे जीवन में रिश्तों का बहुत महत्व है, लेकिन जब हम इन्हें तोलते हैं तो इनकी तुलना हम परवाह से कर सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति हमारी परवाह करेगा तो हमें ऐसे लोगों से कभी भी दूरियां नहीं बनानी है, क्योंकि मित्रों जो अपने होते हैं वही अपनों की परवाह करते हैं। इसलिए मित्रों जीवन में हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा कि रिश्तों का वजन परवाह ही बताती है और जीवन एक ऐसा रंगमंच है जहां किरदार को खुद पता नहीं कि अगला दृश्य क्या होगा, क्योंकि समय की चाल को आज तक कोई भी नहीं समझ पाया है। तो मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों बात करते हैं अगले 24 घंटे यानी कि 20 फरवरी के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों आपके पारिवारिक जीवन के लिए यह समय जो है सुखमय रहने वाला है और जो लोग अपने घर किसी नए वाहन को लेकर आने की सोच रहे हैं तो उनकी यह मन की इच्छा पूरी होगी। और मित्रों आप अपने माता-पिता से कुछ पुराने गिले शिकवे को दूर करने में व्यतीत करेंगे, जिससे माता-पिता के प्रति आप सम्मान दे पाएंगे और उनका ख्याल रख पाएंगे। और मित्रों आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने फिरने निकल सकते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी से सलाह मशवरा करके जाना बेहतर रहेगा। तो ऐसे में जीवन साथी भी आपको अच्छे से समझ पाएगा। वही मित्रों, ग्रह संकेत दे रहे हैं कि परिवार में किसी विशिष्ट एवं वरिष्ठ सदस्यों को प्रमोशन मिलने के कारण पार्टी का आयोजन भी हो सकता है, जिससे घर में खुशहाली भरा वातावरण रहेगा। और आपको मित्रों धन का लेन देन करने से पहले अपने भाइयों से सलाह मशवरा अवश्य करना होगा, क्योंकि भाइयों का आपको अगर थोड़ा सा भी संकेत दिखे तो थोड़ी सी शंका का व्यवहार आप दोनों के बीच में आ सकता है। इसलिए मित्रों भाइयों से सलाह मशवरा अवश्य करें। वही ध्यान रखिएगा कि आप यदि अपने किसी कार्य को करने के लिए किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेंगे तो वह आपके लिए बेहतर रहेगी, क्योंकि अनुभवी व्यक्ति के सानिध्य में रहकर यदि आप कोई कार्य करेंगे तो उसमें असफलता होने के चांस जो हैं थोड़े कम रहेंगे। तो वही मित्रों आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से यह समय जो है उत्तम रहने वाला है। और वहीं जो लोग विदेशों से व्यापार करते हैं उनको कोई बेहतर अवसर भी हाथ लग सकता है। मित्रों यह सब समय की बात है, यदि आप इस समय में बैठे रह गए तो यह अवसर आपके हाथ से निकल भी सकते हैं। और नौकरी से जुड़े जातकों को सावधान रहकर कार्य करना होगा, क्योंकि आपके शत्रु आपके कार्य में रोड़ा अटकाने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। और विद्यार्थियों को कमजोर विषयों में कठिन परिश्रम करना होगा, तभी वह सफलता हासिल करेंगे। और आप अपनी बहन के विवाह में आ रही समस्या का समाधान खोजने के लिए अपने किसी परिजन से मदद ले सकते हैं। तो मित्रों मदद मांगने में बिल्कुल भी हिचकिचाए नहीं। वहीं ध्यान रखिएगा कि आपको अपनी वाणी को सौम्यता को बनाए रखना होगा, अपने व्यवहार में थोड़े सा लचीलापन लाने की आवश्यकता है। तो इसी की वजह से यही व्यवहार आपको मान सम्मान भी दिलवाएगा। मित्रों आपको अपने शत्रुओं के सामने भी मधुर व्यवहार ही रखना होगा। यदि आपने क्रोध किया तो आपके शत्रु आपके क्रोध का फायदा उठा सकते हैं और इस तरह से आपको जीवन में फिर से पीछे देखना पड़ सकता है। तो ऐसे में मित्रों अपने क्रोध रूपी स्वभाव पर थोड़ा सा पूर्ण विराम लगाएं। वहीं आपके लिए धन से जुड़े मामलों में ज्यादा निवेश करने से बचना जो है बेहतर रहेगा। आपको अपने किसी सगे संबंधी से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। और जो लोग घर से दूर नौकरी में कार्य करते हैं उनको अपने परिवार के सदस्यों की याद सता सकती है और वह उनसे मिलने भी आ सकते हैं। और मित्रों ऐसे में ध्यान रखिएगा कि आप अपने जीवन साथी के लिए कोई उपहार लेकर आ सकते हैं, जिससे जीवन साथी बढ़िया खुश रहेगा और इससे आप दोनों के बीच में नजदीकियां बढ़ेगी, जिससे आपके दोनों के बीच वातावरण भी अच्छा रहेगा। और मित्रों ध्यान रखिएगा कि वैवाहिक जीवन जी रहे लोगों ने यदि आप अपने जीवन साथी को कोई नया व्यवसाय कराने की सोच रहे हैं तो उसमें आप सफल रहेंगे और आप अपने जीवन साथी का भी अच्छे से साथ दे पाएंगे, जिससे जीवन साथी भी सकारात्मक महसूस करेंगे।
लेकिन उसमें किसी को भी साझेदारी ना बनाना बेहतर रहेगा। यदि आप जीवन साथी के साथ ही कार्य कर रहे हैं तो केवल उन्हीं के साथ करें, तीसरे व्यक्ति का हस्तक्षेप बिल्कुल भी ना करें। और मित्रों, आपकी माताजी के स्वास्थ्य में अचानक गिरावट के कारण आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जो लोग विवाह योग्य हैं उनके घर कुछ बेहतर अवसर आ सकते हैं, जिन्हें परिवार के सदस्यों द्वारा भी तुरंत मंजूरी दी जा सकती है। और मित्रों, आप अपने परिवार के छोटे बच्चों के साथ मस्ती करते नजर आएंगे और वह भी आपसे कुछ फरमाइशें कर सकते हैं, तो उनकी इन फरमाइशों को भी आप पूरा करने पर जोर देंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा सोचना है, समझना है कि जो फरमाइशें वह आपसे कर रहे हैं, क्या वह उनके लिए अच्छी है, बेहतर है, क्या वह अपना ध्यान इन फरमाइशों पर टिका पाएंगे? इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखें मित्रों। और मित्रों, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि अपने बढ़ते हुए खर्चों पर लगाम लगानी होगी, नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। और आपको संतान पक्ष की ओर से कोई निराशाजनक समाचार सुनने को मिल सकता है। और यदि आपने पहले कभी किसी को धन उधार दिया था तो वह भी आपको मिल सकता है, लेकिन आप अपने बढ़ते हुए खर्चों के कारण उसे भी व्यय कर देंगे। तो आपको सलाह जो है यही दी जाती है और गृह संकेत भी यही बता रहे हैं कि खर्चों पर लगाम लगाएं। जो खर्चे आपके किसी काम के नहीं हैं, यानी कि फिजूल खर्चे और व्यर्थ खर्चे आपको बिल्कुल नहीं करने हैं। मित्रों, यदि आपने अपना कुछ धन संचय नहीं किया तो बाद में आपको ही परेशानी होगी और कोई आकर आपको पूछेगा भी नहीं। और परिवार के सदस्य की तबीयत अचानक से खराब होने के कारण आपको भागा-दौड़ी करनी पड़ेगी, जिसके कारण आपका मन भी परेशान रहेगा। लेकिन घबराने से कोई बात नहीं है, समय के साथ उसमें कई हद तक सुधार होगा, जिससे आपके मन को शांति मिलेगी और आप थोड़ा सा सुकून लेंगे। तो वही मित्रों, जब भागा दौड़ी करें तो भागा दौड़ी करते समय थोड़ी सी सावधानियां अवश्य बरतें। साथ ही में ध्यान रखिएगा कि यदि व्यापार में किसी भी प्रकार का निवेश करना चाहते हैं, चाहे वह निवेश छोटा हो चाहे बड़ा हो, आपको सिर्फ इतना करना है कि निवेश करते समय किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा अवश्य कर लेना है, क्योंकि सलाह मशवरा करके यदि आप निवेश करेंगे तो आप अच्छे से समझ पाएंगे कि यह निवेश आपके लिए फायदेमंद रहेगा या नहीं। क्योंकि अपनों से, बड़े लोगों से आपको मदद मांगने में बिल्कुल भी शर्म नहीं करनी है। बड़े लोग, अनुभवी व्यक्ति आपकी सहायता जरूर करेंगे, आपकी मदद जरूर करेंगे।
और वही मित्रों, विवाह योग्य जातकों के लिए कोई उचित रिश्ता आने की संभावना है, जिससे घर परिवार का वातावरण भी खुशनुमा रहेगा। और ऐसे में मित्रों, यदि कोई जातक प्रेम संबंधों में है तो उन्हें परिवार द्वारा स्वीकृति मिल सकती है। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं रविवार के उन दो महत्वपूर्ण उपायों के बारे में। तो मित्रों, यदि आप आपके घर में सुख शांति लाना चाहते हैं तो मान्यता है कि रविवार की शाम को घर के मेन गेट के दोनों तरफ गाय के घी का दीपक जलाने से माता लक्ष्मी का आगमन होता है। और ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन शिव मंदिर में माँ गौरी और भगवान शंकर को रुद्राक्ष अर्पित करने से भी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और माता लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। तो वही मित्रों, यदि आप रविवार के दिन चाहे छोटा हो या चाहे बड़ा हो, किसी जरूरी काम के लिए निकलें तो निकलने से पहले क्या करना है मित्रों, गाय को रोटी खिलानी है। जी हाँ, अब मान्यता है कि ऐसा करने से उस काम में सफलता की संभावना है बढ़ जाती है और उस सफल उस काम में किसी भी प्रकार की कोई सी भी अड़चने नहीं आती है। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति जो है वह यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो सर्वप्रथम मित्रों आप सभी हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में ध्यान से सुनिएगा कि गुरुजी का आशीर्वाद एवं गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए, और यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्याएं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, हम आपको उसका उपाय भी गुरुजी द्वारा अवश्य प्राप्त कराएंगे।